हेलो दोस्तों, Meer Home Kitchen में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उड़द की दाल और चने की दाल की रेसिपी, जो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं हम आज की रेसिपी। बहुत ही आसान है और बहुत ही सिंपल है। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल और उसमें आधा कप दाल ऐड कर देते हैं। तो मैं यहाँ चना दाल ले रही हूँ, आधा कप ही मैं यहाँ उड़द दाल लूँगी। उड़द दाल को सबसे पहले हम अच्छे से हमें जो है साफ़ कर लेना चाहिए, क्योंकि बहुत छोटे-छोटे से उड़द दाल में कंकड़ आ जाते हैं। तो इसे अच्छे से साफ़ करके ही लें। तो इसमें मैं यहाँ दो से तीन कप जो है पानी डाल देती हूँ। पानी मैंने गर्म लिया है, आधा घंटे के लिए भिगो कर रख देते हैं। और अगर आप इसका छिलका बिल्कुल अलग करना चाहते हैं और दाल को तब बनाना चाहते हैं तो आप इसे कम से कम दो से तीन घंटे के लिए ज़रूर भिगोइएगा, तभी इसका छिलका जो है अच्छे से उतर जाएगा। तो हमें यहाँ बिल्कुल छिलका नहीं उतारना है अपनी दाल का। और देख सकते हैं आधा घंटे में हमारी जो दाल का पानी है काफ़ी ज़्यादा काला हो चुका है। अब हम इसे चार से पाँच बार इसे साफ़ पानी से वॉश करेंगे। तो बिल्कुल हमें इसका जो काला काला पानी है वो बिल्कुल साफ़ कर देना है और जितना छिलका उतरे उतना उतार लेना है। तो यहाँ दाल आपको जैसी चाहिए आप ऐसी रख सकते हैं। अगर आपको छिलके वाली दाल ही इस्तेमाल करनी है तो आप उसे बस कुछ ही देर के लिए भिगोइए, वो भी ठंडे पानी में। और अगर आप इसका छिलका उतारना चाहते हैं तो फिर आप इसे गर्म पानी में ही भिगोएं, इसका छिलका तभी अच्छे से उतर पाता है। तो यहाँ हम अपना कुकर लेंगे और अपनी दाल कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। और अब हम उसमें कुछ चीज़ें ऐड कर देते हैं। मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है जिसे मैंने लंबे पीस में काट लिया है, उसे ऐड कर देते हैं। छः सात मैं हरी मिर्च लूँगी बारीक काट कर। मिर्च भी ये तीखी है क्योंकि मैं इसमें सिर्फ हरी मिर्च का इस्तेमाल करूँगी, लाल मिर्च मैं इसमें नहीं डालूँगी। और छोटा सा मैंने एक अदरक का टुकड़ा जो बारीक बारीक करके काट लिया है और चार से पाँच मैंने लहसुन की कलियाँ जो मैंने कद्दूकस कर ली हैं उन्हें भी ऐड कर देती हूँ। अब मैं इसमें आधा चम्मच धनिया पाउडर डालूँगी। धनिया पाउडर हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, आधा चम्मच का ही इस्तेमाल करें। और आधा चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर डालूँगी। दो से तीन चम्मच मैं तेल ऐड करूँगी क्योंकि तेल से हमारी जो दाल है बहुत जल्दी से गल जाती है। और एक चम्मच नमक डालूँगी। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो हमने एक कप दाल ली है तो हम एक कप दाल के लिए साढ़े तीन कप पानी लेंगे। अगर आप थोड़ा सा दाल को टाइट रखना चाहते हैं तो आप उसमें तीन कप पानी डाल दीजिए और अगर आपको दाल एकदम मीडियम चाहिए तो इसमें साढ़े तीन कप पानी डाल दीजिए। उससे बिल्कुल एकदम परफेक्ट दाल बनकर तैयार होगी।
पानी ऐड करने के बाद हम अपने कुकर की लीड लगाएंगे और इसे हम गैस पर चढ़ाएंगे। हमें यहाँ तीन सीटी आने तक अपनी दाल को पकाना है और तीन सीटी आने के बाद हम अपने गैस को बंद कर देते हैं और प्रेशर ख़त्म होने के बाद हम अपनी दाल को खोल कर देख लेते हैं। तो देखिए दाल इतनी ज़्यादा अच्छी बनी है, ना तो वो बहुत ज़्यादा पतली हुई है और ना ही बहुत ज़्यादा जो टाइट हुई है। आप देख सकते हैं दाल हमारी बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो चलिए अब हम इसमें तड़का लगा लेते हैं। तो तड़के के लिए हमने यहाँ जो अपनी कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है, थोड़ा सा हम इसमें तेल डाल देते हैं। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो छः से सात मैंने यहाँ लौंग ली हैं, उन्हें डाल देती हूँ और तीन मैंने यहाँ तेज़ पत्ता लिए हैं, उन्हें भी डाल देती हूँ। और छः से सात मैंने लहसुन की कलियाँ जो बहुत ज़्यादा बारीक बारीक सी काट ली हैं, उन्हें भी डाल देते हैं। तो लहसुन हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं तीन चार लाल मिर्च, बीच में से तोड़ कर डालिए। और लाल मिर्ची को हमेशा जब भी भी तड़के में डालो लास्ट में ही डालना चाहिए, क्योंकि लाल मिर्च अगर हमारी बहुत ज़्यादा फ्राई हो जाती है तो वो कड़वी लगने लगती है। तो लाल मिर्च अच्छे से हमारी फ्राई हो जाए तो उसके बाद हम अपनी दाल ऐड कर देते हैं। तो हमने यहाँ दाल में कोई लाल मिर्च इस्तेमाल नहीं की है, फिर भी हमारी दाल का कलर बहुत ही अच्छा आ गया है। और ये दाल खाने में इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब हम इसमें लास्ट में डाल देते हैं अपना हरा धनिया। काफ़ी सारा हरा धनिया आप इसमें डाल दीजिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है इस दाल में हरा धनिया। और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे और उसके बाद हमारी दाल एकदम तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे रोटी, पराठे या फिर चावल के साथ में सर्व कर सकते हैं। अब हमने इसमें फ्राई करते हुए लौंग डाली थी, तो अगर आप इसमें से लौंग हटाना चाहते हैं तो इसी स्टेज पर आप ये लौंग हटा दीजिए, क्योंकि इसका फ्लेवर अच्छे से दाल में आ चुका है। मैं इन्हें बिल्कुल हटा देती हूँ, क्योंकि हम लोग इतनी सारी मेहनत करते हैं, कोई भी चीज़ इतने अच्छे से हम बनाते हैं और कोई भी लौंग या फिर काली मिर्च वगैरह मुंह में आ जाती है तो एकदम जो टेस्ट पूरा ख़राब हो जाता है। तो बस इतनी सारी मेहनत करने के बाद ये छोटा सा काम रह जाता है, इसे भी आप कर दिया करें। तो जब भी मैं ये लौंग या फिर काली मिर्च या इलायची वगैरह डालती हूँ तो मैं ये सब गिन कर ही डालती हूँ और निकालते समय भी मैं इन्हें गिन लेती हूँ। तो आप भी इसी तरह कीजिए। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो अपने इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचती रहे।
तो ये तड़का दाल आपको इतनी ज़्यादा पसंद आएगी कि आप पुराने सारे तरीके भूल जाएंगे। एक बार आप इस तरीके से दाल बनाकर देखिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है ये दाल। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाए और कमेंट लाइक शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, क्योंकि हम लोग भी बहुत सारी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए और वीडियो अपलोड करते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।